कांग्रेस नेता और सांसद manish tiwari पर उनकी ही पार्टी के एक सांसद Saptagiri Shankar Ulka ने निशाना साधा है। सप्तगिरी उल्का ने कहा है कि अग्निपथ योजना पर manish tiwari और Congress party का रुख अलग-अलग है। उनके मुताबिक अग्निपथ योजना के संदर्भ में कांग्रेस के manish tiwari कहने की बजाय सिर्फ manish tiwari कहना काफी होगा। आपको बता दें कि अग्निपथ योजना को manish tiwari ने मोदी सरकार का सही दिशा में उठाया गया कदम बताया था। अग्निपथ योजना के समर्थन में manish tiwari के बयान को लेकर इंडिया टुडे के एक ट्वीट पर जवाब देते हुए सप्तगिरी उल्का ने ट्वीट किया। नीचे दिए गए यानी कि इंडिया टुडे के ट्वीट में कांग्रेस के manish tiwari की बजाय सिर्फ manish tiwari लिखना इस संदर्भ में पर्याप्त होगा। स्पष्ट है कि अग्निपथ योजना पर हमारा यानी कि manish tiwari और कांग्रेस का रुख अलग है और कांग्रेस का रुख जिम्मेदार लोगों द्वारा पहले ही जाहिर किया जा चुका है। उल्का के इस ट्वीट पर manish tiwari ने उन्हें जवाब भी दिया। प्रिय सप्तगिरी उल्का जी, आप लोकसभा में अहम सहयोगी हैं। हालांकि क्या मैं सम्मानपूर्वक यह बता सकता हूं कि मेरे प्रिय मित्र, जब आप अपने निक्कर में इधर-उधर भाग रहे होंगे तब मैं सक्रिय रूप से कांग्रेस के लिए काम कर रहा था। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि कृपया इन तुच्छ ट्वीट से दूर रहें। सेना में भर्ती के लिए केंद्र सरकार द्वारा लाई गई अग्निपथ योजना का कई राज्यों में विरोध हो रहा है। विपक्षी दलों ने भी इसे लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। इस बीच कांग्रेस नेता और सांसद manish tiwari ने कहा है कि उन्हें प्रदर्शनकारियों से सहानुभूति है, लेकिन सशस्त्र बलों को रोजगार गारंटी कार्यक्रम के रूप में नहीं देखा जा सकता है। उन्होंने ट्वीट किया था, मैं अग्निपथ प्रक्रिया को लेकर चिंतित युवाओं के प्रति सहानुभूति रखता हूं। वास्तविकता यह है कि भारत को अत्याधुनिक हथियारों से लैस प्रौद्योगिकी के लिए युवा सशस्त्र बल की आवश्यकता है। सशस्त्र बलों को रोजगार गारंटी कार्यक्रम नहीं बनाया जा सकता है। manish tiwari ने इसी मामले को लेकर एक इंटरव्यू में इंडिया टुडे से कहा, हमें ये समझने की जरूरत है कि पिछले एक या डेढ़ दशकों से युद्ध के तरीके बिल्कुल बदल गए हैं। सशस्त्र बल रोजगार गारंटी योजना नहीं है। ज्यादातर सशस्त्र बलों में अब काफी परिवर्तन आ गया है, जहां जमीन पर लड़ने के लिए सैनिकों की कमी आई है और तकनीक और नए तरह के हथियारों में काफी बढ़ोतरी हुई है। अगर ऐसी स्थिति में देश को युवा सशस्त्र बल की जरूरत है तो आपको नई जरूरतों के हिसाब से बदलाव लाना होगा। manish tiwari ने आगे कहा, इसलिए सरकार जो ये नई योजना लेकर आई है इसे देखने की जरूरत है कि धरातल पर इसका रिजल्ट कैसा निकल कर आता है। अगर इसमें कोई समस्या आती है तो उसका समाधान निकाला जा सकता है। सरकार को स्पष्टीकरण देने की जरूरत है कि साढ़े चार साल के बाद कैसे नियुक्ति की अगली स्टेज को लागू किया जाएगा, क्योंकि ये जायज सी बात है कि युवाओं को अपने भविष्य की चिंता जरूर होगी। manish tiwari का ये बयान उनकी पार्टी के रुख के विपरीत है। कांग्रेस ने इस योजना को स्थगित करने की मांग की है। कांग्रेस का कहना है कि संबंधित स्टेक होल्डर्स और विशेषज्ञों के साथ विस्तृत विचार विमर्श के बाद ही अगला कदम उठाया जाना चाहिए। आपके लिए खबर लिखी हमारी साथी सुरभि ने, कैमरा के पीछे हैं जतिन, मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।